हे फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है corona virus गर्म और मॉइस्चर वाले एनवायरनमेंट के अंदर में मर जाएगा? क्या इसकी स्प्रेडिंग पावर कम हो जाती है? तो इस टॉपिक पे अमेरिका के प्रेसिडेंट Donald trump ने अभी हाल ही में एक रिसर्च के बारे में बात करते हुए कहा है कि corona virus गर्म और उमस यानी कि मॉइस्चर वाले एनवायरनमेंट के अंदर में ज़्यादा असरदार नहीं रहता है। और इस खतरनाक virus के बारे में पहले जहाँ ये बात किया जाता था कि मौसम के बदलाव यानी कि वेदर चेंज का कोई भी असर इस virus पे नहीं पड़ेगा, जिसके बाद इस टॉपिक पे काफ़ी सारी बहसें भी हुई थी और आए दिन आपको देखे जा रहे थे उस वक्त की सोशल मीडिया के अंदर में ये काफ़ी ट्रेंड भी चल रहा था। आपने देखा भी होगा अपने Whatsapp ग्रुप्स या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के अंदर में ये सारी चीज़ों को। अब trump ने क्या कहा है, किस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें कही गई है, ये सारा कुछ हम लोग डिटेल में चलिए जानते हैं। मैं हूं राहुल और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे study coach यूट्यूब चैनल पे। देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये समझाता हूं कि trump ने जिस रिपोर्ट के बारे में बात की है वो रिपोर्ट किसने जारी किया है। तो trump ने जिस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये कहा है कि Corona virus का ठंडे मौसम की तुलना में गर्म और उमस वाले मौसम यानी कि मॉइस्चर वाले मौसम के अंदर में Corona virus के बचने का जो उम्मीद होता है वो काफ़ी कम होता है। तो ये जो रिपोर्ट है आपकी जारी किया, किया गया था DHS यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी के द्वारा, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग Donald trump ने ये सारी बातें कही हैं। अब मैं आपको ये पहले बताता हूँ कि trump ने कहा क्या है। तो trump ने ये कहा कि, कि DHS के report के अकॉर्डिंग व्हाइट हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके अंदर में trump ने ये कहा गुरुवार को कि Corona virus गर्म और नम यानी कि मॉइस्चर वाले में जीवित रहने की कम संभावना होती है, जबकि ठंड और शुष्क में ऐसा उलट होता है। इसका मतलब कि ठंड और जहां शुष्क होते हैं वहां पर ये ज़्यादा फैलता है कंपैरिजन देन जहां पर हीट या फिर Hot weather होता है या फिर मॉइस्चर वाला वेदर होता है वहां के मुकाबले। अब देखो, वैज्ञानिकों ने इसके DHS के वैज्ञानिकों ने एक रिपोर्ट जारी की थी जिसके अंदर में यह जानकारी दी गई थी कि virus विभिन्न तापमानों यानी कि अलग-अलग टेम्परेचर, अलग-अलग जलवायु और सतहों यानी कि सरफेस के अकॉर्डिंग जो है क्या प्रतिक्रिया करता है उसके बारे में रिसर्च करके रिपोर्ट बनाई गई थी। दरअसल यूरोपीय देशों के मुकाबले Corona virus का एशियाई देशों में प्रभाव कम देखने को मिला है, जिसके अंदर में हमारा भारत देश भी आता है एशियाई के अंदर में, यहाँ पर भी बोला जा रहा है थोड़ा सा कम देखने को मिला है, जबकि बोला जाता है कि जो यूरोपीय कंट्रीज हैं वहाँ पर ये ज़्यादा देखने को मिला है। अब यहाँ पर बात क्या हुई है वो सारा कुछ हम लोग चलेंगे समझेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं क्या ये भारत में भी इसका असर देखने को मिलेगा? इसका मतलब क्योंकि हमारा देश भी आता है यूरोपीय के अंदर में, क्या हमारे देश के अंदर में भी क्या Corona virus धीरे धीरे कम होता जाएगा और काफ़ी कम असर देखने को मिलेगा? तो मैं, मैं आपको बता दूं कि trump ने जो चीज़ें बताई हैं वो एक शोध के यानी कि एक रिसर्च के अकॉर्डिंग बताया। और उसमें इन्होंने ये साफ साफ बोला था कि ठंडे और शुष्क वातावरण में बेहतर रूप से जीवित रहता है corona virus, जबकि गर्म और अधिक नमी वाले वातावरण में ये सही प्रकार से जीवित नहीं रह पाता है। और आप जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे देश के अंदर में यानी कि भारत के अंदर में अगले महीने से गर्मी बढ़ने वाली है और साथ ही साथ उमस भी बढ़ने वाला है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत में आने वाला जो दिन है virus असर खुद ब खुद कम हो जाएगा या फिर एक तरह से कह सकते हैं कि समाप्त हो जाएगा, इसके चांसेस हैं। इसका मतलब इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखो, अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि धूप में तेजी से मरता है corona virus, और इस चीज़ को देखते हुए मैं आपको बता दूं कि जो DHS के वैज्ञानिक है जिसके प्रमुख है आपके बिल ब्रायन, कौन है तो बिल ब्रायन, इन्होंने साफ साफ कहा है कि corona virus धूप और नमी वाले वातावरण यानी कि एनवायरनमेंट के संपर्क में आने पर बहुत तेज गति से मर जाता है। उन्होंने ये भी कहा है कि virus धूप में जल्दी मर जाता है। साथ ही उन्होंने कहा है कि आइसोप्रोपाइल अल्कोहल 30 सेकेंड में इस virus को मार देगा, ठीक है। क्या क्या चीज़ें कही गई आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पर, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान। और इन्होंने साथ ही साथ एक और चीज़ कही कि और भी इंपॉर्टेंट ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि मैं शेयर करना चाहता हूँ पूरी दुनिया के साथ, जो कि वाकई में काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे, ठीक है। देखो, हमारा आज का सबसे महत्वपूर्ण ये इंस्पेक्शन रहा है कि सूर्य की रोशनी में virus सतह और हवा दोनों में मरते दिखाई दिए हैं। उन्होंने कहा है कि हमने तापमान यानी कि टेम्परेचर और नमी में भी ऐसे ही प्रभाव देखे हैं। हम तापमान और नमी दोनों को बढ़ा रहे हैं, जो सामान्य तौर पर virus के लिए क्या है, कम अनुकूल है। यानी कि अगर ठंड प्रदेश रहता है, ठंडा अगर वातावरण रहता है तो ये उसके अनुकूल रहता है, ज़्यादा अनुकूल वाले एनवायरनमेंट रहता है virus के लिए। लेकिन अगर ये गर्मी और मॉइस्चर बढ़ता है तो इसके लिए कम अनुकूल रहता है। ये सारी चीज़ें इन्होंने बताया। मैं आपको जाते जाते अब corona virus के अपडेट भी बताता चलता हूँ। अभी दुनिया भर में करीबन 26 लाख लोग जो है इस virus से संक्रमित हो चुके हैं, जबकि जॉन हॉपकिंस विश्वविद्यालय का अगर डेटा के अनुसार हम लोग माने तो अमेरिका के अंदर में आठ लाख साठ हजार मामले सामने आए हैं, जबकि 49,759 लोगों की मौत भी हो गई है। और भारत की अगर बात करें तो तेईस हजार पार कर चुकी है सारे corona virus के पॉजिटिव केसेस। तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी। I hope so guys कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे चैनल के द्वारा जो भी वीडियोस अपलोड की गए की जाए उसकी notification आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you so much watching this video. जय हिंद।